हाय, कैसे हैं आप? मैं हूं Dr. Shikha और आज के वीडियो में मैं आपके साथ 12 ऐसी टेक्निक शेयर करने वाली हूं जिनको फॉलो करके आप अपनी वॉइस की क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हो, अपनी वॉइस को ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो। और वॉइस को अट्रैक्टिव बनाना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जितनी हमारी वॉइस की क्वालिटी बेटर हो जाएगी, अट्रैक्टिव होगी, उतना लोग हमारी बातों को ध्यान से सुनेंगे और उतना ही हमारी बातों का भी वज़न बढ़ेगा। तो सबसे पहली टेक्निक तो ये है कि आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि आपको जो आपको लग रहा है कि मुझे अपनी वॉइस को अट्रैक्टिव बनाना है, अपनी वॉइस की क्वालिटी को बेटर करना है, तो उसका मतलब आपके लिए क्या है। क्योंकि वॉइस की क्वालिटी को बेटर करने के लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं। हमारी जो आवाज़ है, हम जो बोल रहे हैं, उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करने में बहुत सारी चीज़ें अलग-अलग रोल प्ले करती हैं। हमारी इंटोनेशंस कैसी हैं, हम कितना लाउड बोल रहे हैं, हमारी वॉइस कितनी सूदिंग है, सॉफ्ट है, हम वर्ड्स को कितने क्लियरली प्रोनाउंस करते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें आती हैं। सबसे पहले आपको यही आइडेंटिफाई करना है कि वो कौन सी चीज़ है जिसको कि आप अपनी वॉइस की क्वालिटी में इंप्रूव करना चाहते हो। इसके लिए पहले तो आप खुद ही अपने आप को ऑब्जर्व करोगे कि मुझे क्या इंप्रूव करना है, और दूसरा आप ये देखोगे कि आपको अगर किसी और की वॉइस क्वालिटी बहुत अट्रैक्टिव लगती है तो उसमें वो क्या ऐसी चीज़ है जो आपको अट्रैक्ट कर रही है। जब आप एग्जैक्ट मीनिंग आइडेंटिफाई करोगे ना कि आपके लिए attractive voice का मतलब क्या होता है, तो आप एग्जैक्ट उस पेन पॉइंट तक पहुंच पाओगे जिसको कि टैकल करके, जिसको कि ठीक करके आप अपनी क्वालिटी ऑफ वॉइस को इम्प्रूव करोगे, अपने कम्युनिकेशन स्किल्स को इम्प्रूव करके और ज़्यादा उसको अट्रैक्टिव बना लोगे। सेकेंडली ये कि अगर आप चाहते हो कि आपकी वॉइस अट्रैक्टिव लगे, आपकी आवाज़ अट्रैक्ट करे लोगों को, वो और ज़्यादा आपको सुनना पसंद करें, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी होता है कि आप फिजिकली और मेंटली रिलैक्स्ड हो। जितना आप टेंशन को रिलीज़ कर दोगे ना अपनी बॉडी से भी और अपने माइंड से भी, उतना आपकी वॉइस जो है वो काम साउंड करेगी, उतना उसमें जो टेंशन बिल्डअप हुई हुई है वो उसमें आएगी नहीं इकट्ठी होकर। जितनी काम और सूदिंग आपकी वॉइस होगी उतना ही उसको सुनना और लोग ज़्यादा पसंद करेंगे। तो रिलैक्स्ड बॉडी लैंग्वेज के लिए आपको एक तो ये ध्यान रखना है कि आपके जो शोल्डर्स हैं वो स्टिफ नहीं हों, वो बिल्कुल रिलैक्स्ड हों, डाउन हो। अगर ऊपर रहेंगे शोल्डर्स इस तरीके से तो भी आपकी जो वॉइस निकल कर आएगी वो दबी दबी सी और उसमें टेंशन बिल्डअप साउंड करेगी। तो आपके शोल्डर्स रिलैक्स्ड होने चाहिए, आपकी ब्रीदिंग प्रॉपर हो। अगर आप जल्दी जल्दी ब्रीदिंग करोगे, शैलो ब्रीदिंग करोगे, डीप ब्रीथ नहीं करोगे, तो उससे क्या होगा कि सांस ऊपर ऊपर से ही आकर ऊपर ही चले से ही निकल जाएगी बाहर, जिससे कि आपके लंग्स प्रॉपरली एक्सपांड नहीं होंगे। जब आपके लंग्स प्रॉपरली एक्सपांड नहीं हो रहे होंगे ना, तो आपकी वॉइस दबी दबी साउंड होगी। तो जब आप डीप ब्रेथ करोगे, अपनी ब्रेथ पे ध्यान दोगे, उसमें से स्ट्रेस रिलीज कर दोगे, तो आपके जो लंग्स हैं वो प्रॉपरली एक्सपैंड होंगे, जिससे कि आपकी जो वॉइस है उसमें स्ट्रेस नहीं होगा, वो काम होगी और वो सूदिंग लगेगी। और साथ ही आपको अपना पोस्चर भी स्ट्रेट रखना है, आपकी बैक स्ट्रेट होनी चाहिए जो कि सपोर्ट करेगी आपकी ये जो ब्रीदिंग का प्रोसेस है उसको, जो कि अल्टीमेटली आपकी वॉइस की क्वालिटी को बेटर बनाएगा और उसको और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाएगा। थर्ड, आपको ना अपनी टंग को और अपनी जॉ के मसल्स को रिलैक्स करना है, क्योंकि बोलने में हम इसी पार्ट को ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं। अपने जॉ को, ये वाले मसल्स हमारे यूज़ होते हैं, हमारे टंग के मसल्स यूज़ होते हैं।
तो हम उसको रिलैक्स करें। अगर आपके अंदर टेंशन बिल्डअप है तो मोस्टली क्या होता है, हमारी टंग जो है वो जो अपर पार्ट है मुंह के अंदर वहाँ टच कर रही होती है। टंग को हम डाउन कर दें, जब हम उसको टंग को ढीला छोड़ देंगे तो वो नीचे आकर रिलैक्स हो जाएगी। ऐसे ही हम जॉ मसल्स को भी इमेजिन करें कि यहाँ पे जो जो भी टेंशन बिल्डअप है हम उसको रिलीज़ कर रहे हैं और ये हमारे मसल्स रिलैक्स हो रहे हैं। जब हम इंटेंशनली इसके ऊपर फोकस करके इनको रिलैक्स करेंगे तो हम एक अलग सा काम फील करते हैं। यहाँ जो टेंशन बिल्डअप थी, यहाँ जो स्टिफनेस थी, जो टंग में स्टिफनेस थी, वो रिलीज हो जाती है, ताकि हमारी टंग भी आगे फिर फ्री फ्लो कर पाती है, आराम से बात कर पाती है बिना किसी टेंशन के, जिससे कि अल्टीमेटली हमारी वॉइस की क्वालिटी इंप्रूव होती है। फोर्थ, अगर आप चाहते हो कि आपकी जो वॉइस है, आपकी आवाज़ जो है वो अट्रैक्टिव लगे लोगों को सुनने में, तो उसके लिए आपको उसमें वेरिएशंस करनी होती हैं। वेरिएशंस होनी चाहिए आपकी, कितनी लाउड आप बोल रहे हो, कभी स्लो बोलोगे, आपकी स्पीड में वेरिएशंस होनी चाहिए, कभी बहुत स्पीड से बोला, कभी आराम से बोला, उसमें जो एक्सप्रेशंस आ रहे हैं उसमें वेरिएशंस होनी चाहिए कि बात में आप जो भी बात कर रहे हो उनके साथ क्या इमोशंस निकल कर आ रहे हैं, क्या फीलिंग है, उनको आप फील करते हुए बोलोगे तो उसमें जो फीलिंग एंड इमोशंस हैं वो भी वेरी करते चले जाएंगे आपकी बात में। जितनी ज़्यादा वेरिएशंस होंगी उतना ज़्यादा जो सुनने वाले कान होते हैं उनको वो अपील करती है हमारी आवाज़, उतना वो हमारी बात को सुनना चाहते हैं और हमारी आवाज़ जो है वो अट्रैक्टिव लगती है। सिंपल से इसके लिए प्रैक्टिस आपको ये करनी है, जो बच्चों की मोरल स्टोरीज होती है, अगर आप उनको ध्यान से सुनना शुरू करोगे ना तो उनमें बहुत वेरिएशंस होती हैं, कभी बहुत स्पीड से, कभी आराम से, कभी बहुत गुस्से में, कभी बिल्कुल सैड होके, कभी हंसते हुए। जैसे कि छोटी सी एक स्टोरी मैं आपको सुनाती हूँ, ये पूरी स्टोरी नहीं है, आप इसको सर्च कर लेना गूगल पे, आपको मिल जाएगी। आपको क्या करना है, इसी स्टोरी को आप लिख लो या आपको कोई और ऐसी स्टोरी मिलती है उसको आपको पढ़ना है विद डिफरेंट एक्सप्रेशंस और डिफरेंट स्पीड के साथ। तो अभी मैं जो स्टोरी बोलने वाली हूँ, आप चाहे इन्हीं लाइंस को नोट करके रख लो या फिर इसको रिकॉर्ड कर लो और इनको प्रैक्टिस करना है आपने खुद से बोल के। तो स्टोरी कुछ ऐसे है, एक सुंदर से जंगल में एक छोटा सा हाथी रहता था, उसका नाम मोहन था। मोहन बहुत प्यारा और खुशमिजाज था, लेकिन उसकी आवाज़ थोड़ी भारी थी। मोहन के जंगल के दोस्त उसकी आवाज़ से हर बार हैरान हो जाते थे। वो छोटे से हाथी के मुंह से निकली हुई इतनी भारी आवाज़ को सुनकर जंगल में एक अलग सी ही रौनक छा जाती थी। एक दिन मोहन के दोस्तों ने उससे कहा, मोहन तुम्हारी आवाज़ तो बहुत भारी है, हम तुम्हारे साथ ना रहना इसलिए बहुत पसंद करते हैं, लेकिन कभी-कभी ना इससे हम डर भी जाते हैं। मोहन ये सुनकर दुखी हो गया और उसने ये निर्णय किया कि आगे से वो अपनी आवाज़ पर ध्यान देगा। उसने एक छोटी सी पार्टी रखी, अपने सभी दोस्तों को वहाँ बुलाया और वहाँ से उसने धीरे-धीरे और आराम से बोलने की शुरुआत की। तो आपने देखा कि ये छोटी सी स्टोरी थी, इसमें कई तरह के इमोशंस निकल कर आए, दुख के, हैरानी के, हैप्पीनेस के। तो हमको इनको प्रैक्टिस करना है। जितने वेरिएशंस हमारी आवाज़ में होंगे, हमारी बातों में होंगे ना, उतनी ज़्यादा मोनोटोनस नहीं हम साउंड करेंगे, बोरिंग नहीं होंगे। तो हमको ध्यान रखना है कि हमारी बात में थोड़े से वेरिएशंस ज़रूर हों जो कि हमारी आवाज़ को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाएंगे। नेक्स्ट हमको इस बात का ध्यान रखना है कि हम ना थोड़ा आराम से बात करें, जल्दबाजी में ना बोलें। स्पीड से बोलने के चक्कर में क्या हो जाता है, मोस्टली हमने जो बात सही तरीके से करनी होती है वो एग्जैक्ट वर्ड्स हमको नहीं मिल पाते हैं, हम सही मैसेज नहीं सामने वाले तक पहुंचा पाते। या फिर ये भी हो जाता है कि स्पीड से बात करने के चक्कर में हम सांसें भी जल्दी जल्दी लेना शुरू करते हैं या फिर हम सांस नहीं ले पाते हैं, जिससे कि फिर हमारी आवाज़ में टेंशन बिल्डअप होनी शुरू हो जाती है। तो हमको ब्रीथ प्रॉपर करना है, आराम से बात करनी है जितना हो सके। कहीं बहुत ज़रूरत है कि आपको कम समय में अपनी ज़्यादा लंबी बात बतानी है, वहाँ पर आप स्पीड से बोल सकते हो, लेकिन कोशिश करनी है कि जब हम कन्वर्सेट कर रहे हो, किसी से आपस में बात कर रहे हो, तो वहाँ हम आराम से बात करें। नेक्स्ट हमको क्वालिटी ऑफ साउंड को इम्प्रूव करने के लिए ये चेक करना है कि हमारी आवाज़ के साथ क्या वाइब्रेशंस मिक्स हो रही हैं, क्या हमारा नेक वाइब्रेट कर रहा है, चेस्ट वाइब्रेट कर रही है बोलते हुए, या फिर हमारा जो नोज़ है वो वाइब्रेट कर रहा है। हमारे नोज़ के ऊपर अगर आप अपने फिंगर्स को नोज़ पे रखो और यहाँ पर रखो, अब आप चेक करोगे, कोई भी एक सेंटेंस बोलो और आप ये देखो कि अगर आपका मैक्सिमम टाइम नोज़ वाइब्रेट कर रहा है ना, इसका मतलब आपकी आवाज़ नोज़ से ज़्यादा आ रही है। जितना वो नोज़ से ज़्यादा आएगी उतनी वो हार्श लगती है वॉइस ना, उतनी जैसे कहते हैं ना कर्कश होती है, तीखी होती है, जो कानों को चुभती है। उसकी क्वालिटी को बेटर करने के लिए आपको कोशिश करनी है नेक या चेस्ट वाइब्रेट कर रही हो। सिर्फ जो न का साउंड होता है ना वो हमारा यहाँ से ज़्यादा वाइब्रेट करता है, उसके अलावा बाकी सारे भी साउंड जो होते हैं वो यहाँ से वाइब्रेट होंगे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर आप वाइब्रेट कर रहे हो नोज से ज़्यादा तो प्रैक्टिस करनी शुरू करो कि आपकी वॉइस ज़्यादा डीपली आए। जितना डीप आपकी वॉइस होगी, जितना गहरे से आपकी वॉइस निकल कर आएगी, फ्री फ्लो करेगी आपके अंदर से, उतनी आपकी आवाज़ में दम लगेगा और वो और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगी। नेक्स्ट आपको बात करते हुए ना कोशिश करनी है कि आप स्माइल कर सको जितना हो सके। और स्माइल का मतलब ये नहीं है आपको आप ही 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 करके ऐसे करके आपको फिजिकली ही स्माइल करनी है बिना बात के। आपको अपनी आवाज़ से मुस्कुराना है, आपके आवाज़ में स्माइल होनी चाहिए, जिससे कि वो पॉजिटिव साउंड करती है और सूदिंग साउंड करती है। जो सुनने वाले होते हैं उनको सुनना अच्छा लगता है क्योंकि रिलैक्स होते हैं वो ऐसी आवाज़ को सुन के। क्योंकि जितना आप मुस्कुराते हुए बोलोगे ना, आपकी आवाज़ में मुस्कुराहट मिली हुई होगी, उतना ही सामने वालों को वो सूदिंग साउंड करती है और वो और ज़्यादा आपको सुनना चाहते हैं। इसका एग्जाम्पल ये होगा कि अगर मैं आपसे बात कर रही हूँ, आपको बात करते हुए मुस्कुराते रहना है। जितना आप मुस्कुराओगे उतनी आपकी आवाज़ है सूदिंग लगेगी। आपको बात करते हुए मुस्कुराना है, जितना आप मुस्कुराओगे उतनी आपकी आवाज़ सूदिंग लगेगी और उतनी वो ज़्यादा अट्रैक्टिव बनेगी। तो ये डिफरेंस आपको पता चला। तो आपको कोशिश करनी है कि बात करते हुए आप इमेजिन करो कि आप अंदर से मुस्कुरा रहे हो, आप अंदर से हैप्पीनेस से भरे हुए हो। जब आप इस इमोशन को फील करोगे ना तो वो मिक्स हो जाएगा आपकी आवाज़ के साथ, जो कि नेचुरली आपकी आवाज़ को अट्रैक्टिव बनाएगा। नेक्स्ट आपको कुछ वोकल एक्सरसाइजेस करनी है जो कि आपकी साउंड की क्वालिटी को इंप्रूव करेगी। और वोकल एक्सरसाइजेस में एक तो आप सिंपल जो हमिंग साउंड होता है, ये जो ओम है वो चैंट कर सकते हो। ओम आप आराम से बैठ के बोलोगे ओम, जिससे कि वाइब्रेट करे आपका ना नेक में, यहाँ पे साउंड की वाइब्रेशंस आप फील करो, डीपली अपनी चेस्ट तक फील करो। हमिंग साउंड अपने अंदर अंदर से निकालनी है, जैसे भ्रामरी प्राणायाम है आप वो कर सकते हो, या सिंपल ओम चैंटिंग आप कर सकते हो, या हमिंग कर सकते हो। ऐसे करने से वाइब्रेशन इंप्रूव होगी, आपकी साउंड की क्वालिटी बेटर बनेगी इससे। दूसरी एक्सरसाइज आपको क्या करनी है, अपनी टंग की। हमको लगता है जब हम बोल रहे हैं ना, गले से आवाज़ आ रही है हमारे, हमारे लिप्स हिल रहे हैं, हमारा मुंह काम कर रहा है, एक जिसको हम भूल जाते हैं वो हमारी टंग। हमें टंग की भी एक्सरसाइज करवानी है, टंग को भी प्रैक्टिस कराना है, ताकि जो हमारे वर्ड्स हैं वो जो हम बोल रहे हैं वो प्रॉपर क्लियर हम प्रोनाउंस कर सकें, हमारा जो शब्दों का उच्चारण है वो बेटर हो सके। जितना हम क्लियर बोलेंगे, जितना हम कंप्लीट करेंगे अपने वर्ड्स को, उतना हमारी आवाज़ जो है वो अट्रैक्टिव लगती है। तो टंग की एक्सरसाइज कराने के लिए एक तो आपको जितने हो सके टंग ट्विस्टर्स प्रैक्टिस करने हैं, जैसे खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियाँ, खिड़कियों के खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह, ऐसे जो भी और बहुत सारे टंग ट्विस्टर्स होते हैं, आप इनको बोलोगे ना तो आपका जो माइंड है और आपकी जो टंग का कोऑर्डिनेशन है वो इम्प्रूव हो जाएगा, मेमोरी प्रोसेसिंग आपकी फास्ट हो जाएगी, फटाफट से सोचोगे और फटाफट से आप बोल पाया करोगे। आपकी टंग की बोलने की प्रैक्टिस होगी एक एक वर्ड को, क्योंकि बहुत ध्यान देकर आपको क्लियरली अलग अलग बोलना होगा। दूसरे आपको करनी है टंग ट्रेल। टंग ट्रेल करने में जैसे आपने देखा होगा कि बच्चे जब बोलना शुरू करते हैं वो क्या करते हैं, ड्र ड्र ऐसे ऐसे करते रहते हैं ना, आवाज़ें निकालते हैं, क्योंकि वो अपनी जो ये बोलने की एबिलिटी है ना उसको शुरू करना चाह रहे हैं, वो बोलना सीखना चाह रहे हैं, प्रोनाउंस करना चाह रहे हैं, नए नए वर्ड्स बोलना सीखते हैं। तो ये एक्सरसाइज है जो वो नेचुरली कर रहे होते हैं। तो यही हमको करनी है अपने प्रोनाउंसिएशन को इम्प्रूव करने के लिए। आपको भी सिंपल टंग ट्रिल्स करने हैं और टंग से जितनी अलग अलग आवाज़ें निकालो, फनी साउंड करोगे, हंसी आएगी, कोई बात नहीं, बंद कर लो दरवाज़ा, किसी को ना पता चलने दो क्या कर रहे हो, क्योंकि ये अपने लिए कर रहे हो, अपने कम्युनिकेशन स्किल को आपने इंप्रूव करना है। तो सिंपल करना है, अपनी टंग से जितनी आवाज़ें निकाल सकते हो, ड्र ट्र ड्र ऐसे करके जितनी आवाज़ें निकल सकती हैं, अलग अलग वेव्स आप इसमें दे सकते हो, तो कभी बढ़ा दो आवाज़, कभी कम कर दो, अलग अलग तरह की करनी है। इससे आपके टंग के मसल्स की एक्सरसाइज होगी, जिससे कि आप ज़्यादा क्लियरली बोलोगे और जितना आप क्लियरली बोलोगे उतनी आपकी जो वॉइस है वो अट्रैक्टिव लगेगी। नेक्स्ट आपको बोलते हुए हमेशा ये ध्यान रखना है अपनी रूटीन लाइफ में भी कि आप अपने वोकल ऑर्गन्स के ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेन ना डालो। अगर आप लगातार बोलते रहोगे बहुत देर तक, रेस्ट नहीं करोगे, या फिर आप बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाओगे अगर, या गाना गाओगे चिल्ला चिल्ला के, तो आपके वोकल ऑर्गन्स के ऊपर स्ट्रेन पड़ेगा, जिससे कि आपकी वॉइस की क्वालिटी जो है वो हार्श हो जाएगी। तो उसके लिए आपको रिलैक्स रखना है, जितना हो सके आराम से बात करनी है, धीरे बात करनी है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं देना, ब्रेक्स पॉज लेते रहना है, बीच में रेस्ट करना है, अपनी वॉइस को भी रेस्ट देना है, क्योंकि जितनी रेस्टेड वॉइस होगी उतनी वो सुनने में सूदिंग लगेगी। नेक्स्ट, आपको अपनी वॉइस की क्वालिटी को बेटर बनाने के लिए, उसको अट्रैक्टिव बनाने के लिए, एक मिनट जी, आपको पानी पीते रहना है। जितना हाइड्रेटेड रहोगे आप, जितना आपका गला हाइड्रेटेड रहेगा, उतनी आपकी जो साउंड की क्वालिटी है वो सूदिंग रहेगी, उतनी अच्छी आवाज़ निकल कर आएगी आपकी। जितना वो सूखा सूखा रहेगा ना, आपका गला ड्राई ड्राई रहेगा, उतनी जो आवाज़ है वो आपकी हार्श रहेगी। तो इसलिए ध्यान रखना है कि आपको पानी पीते रहना है, आपको प्रॉपर हाइड्रेटेड रहना है, ताकि आपकी जो वोकल कॉर्ड्स है वो फ्लेक्सिबल रहे और हेल्दी रहें। नेक्स्ट, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको कभी बहुत ज़ोर से <clears throat> ऐसे करके अपने गले को क्लियर नहीं करना है। अगर आप ऐसा करते हो तो उससे भी आपके जो वोकल कॉर्ड्स है उनके ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, स्ट्रेन पड़ता है बहुत ज़्यादा, जिससे कि हमारी जो आवाज़ है वो थोड़ी सी ख़राब होना शुरू हो जाती है, उसकी क्वालिटी पुअर हो जाती है। आप उसको बेटर करना चाहते हो तो आपको कोशिश ये करनी है कि जब आपको अपने गले में सोरनेस फील हो रही हो, जब भी आपको थ्रोट को <clears throat> करके क्लियर करने का मन कर रहा हो तो उसको बहुत ज़ोर से नहीं करो। कोशिश करो कि हल्का सा वार्म वाटर पी लो, क्योंकि बार बार ज़बरदस्ती आज अगर आप उसको क्लियर करने की कोशिश करोगे तो आपके जो वोकल कॉर्ड्स होते हैं उनके ऊपर अननेसेसरी स्ट्रेन पड़ेगा, जिससे कि आपकी आवाज़ और ज़्यादा हार्श हो जाएगी। एंड फाइनली, आपको अगर अपनी आवाज़ की क्वालिटी को इम्प्रूव करना है, बेटर करना है, तो आपको जितना हो सके बोलने की प्रैक्टिस करनी है। जो भी techniques मैंने आपके साथ इसमें शेयर की हैं उन सबको यूज़ करते हुए आपको बोलना है। इंटोनेशंस लेके आओ, वेरिएशंस लेकर आओ, कभी तेज़ बोलो, कभी थोड़ा कम बोलो। साथ ही खुद को बोलते हुए ना रिकॉर्ड भी करना है रेगुलर बेसिस पे। अगर आप रिकॉर्ड नहीं करोगे खुद की आवाज़ को तो आप उसको सुन नहीं पाओगे, आप ये नोटिस नहीं कर पाओगे कि क्या कोई इंप्रूवमेंट हो भी रही है नहीं, कहाँ पर कितनी इंप्रूवमेंट करनी बाकी है। जब आप खुद को रिकॉर्ड करके सुना करोगे तो आप एग्जैक्ट चेंजेस लेकर आ सकोगे, वो इम्प्रूवमेंट्स कर सकोगे जो आप करना चाहते हो अपनी वॉइस को अट्रैक्टिव बनाने के लिए, जिससे कि फिर हर कोई आपकी बात को ध्यान से सुनेगा और आपकी बात की वैल्यू भी करेगा और आपकी बात का वजन भी बढ़ेगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना और लाइक करने के साथ साथ ही मुझे कमेंट करके भी बताना कि आप दुनिया के कौन से कोने से लाइक कर रहे हो, दिल्ली से कि हरियाणा से कि पंजाब से या तमिलनाडु से, इंडिया से, नेपाल से, पाकिस्तान से कि यूएस से, ताकि मुझे भी पता चले कि मेरी इस यूट्यूब फैमिली में जो प्यारी प्यारी सी ब्यूटीफुल सोल्स मेरे साथ कनेक्टेड हैं वो कहाँ कहाँ पे रहती हैं। और इनके साथ आपने मेरा ये पहला ही वीडियो देखा था और आपको वीडियो पसंद भी आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ना नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करना बिल्कुल मत भूलना। अदरवाइज जैसे ही वीडियो खत्म होगा इस यूट्यूब की बड़ी सी दुनिया में मैं कहीं गुम हो जाऊंगी और हो सकता है दोबारा आपको कभी भी ना मिलूँ। तो इसलिए कनेक्टेड रहिए मेरे साथ, क्योंकि मैं इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस अपलोड करती हूँ जो आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करके आपको आपके हायर सेल्फ से कनेक्ट कराने में सपोर्ट करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay blessed, stay smiling. नमस्ते।